क्या गंगा छेत्र का पानी इतना दूशित हो गया है कि इसे पीना अब कैंसर को बुलावा देने जैसा हो गया है यह हम नहीं कह रहें यह कह रहें हैं मनिहारी के लोग हुआ यूगी आजकल मनिहारी छेतर में कैंसर पीरितों की संख्या इतनी अधिक तेजी से बढ़ रही है कि अस्थानिय लोगों में कैंसर को लेकर डर सा महौल देखा जा रहा है अस्थानिय लोगों का कहना है कि पहले तो हम कैंसर का सिर्फ नाम ही सुनते थे लेकिन अब इस्तिती यह है कि हमारे आसपास दरजुनों की संख्या में कैंसर के रोगी नजर आ रहे है इसका कारण कोई और नहीं बलकि गंगा के दूशित पानी को बताया जा रहा है हुमगाट में काम कर रहा है राम पिर जादा उसको भी कैंसर हो गया यह कैंसर जो है इतना जानलावा बेमारी हमारी गाव में फैला हुआ है हमारे माननी मुख्या जीजे इनके दुआरा जाच करने के समस्या पर दिये हुए हैं सारा रिपोट किये हैं और हम आप लोगों को मीडिया के माधम तेका देना चाहते हैं कि अभी लंभी इसक पर जो है सरकार का ध्याना कर्ष्ट किया जाए और इन लोगों को सहजोग दे कर किके कैंसर से निजाद दिलाने का काम किया जाए कराया है और कि अपना प्रस्म कराया है और थी दिखाई दे रहा है यह जैकि कि रहे हैं कि समाज बढ़ते जाएं क्या दोस्ते हैं हम लोगों को नीमें दोस्ते और कि पर अबार के बात हैं जाए तो बहुत ज्यादा है बहुत ज्यादा है बहुत लोग डेट कर गया बहुत लोग विलाज चल रहा है जो भी परक्तानी हो जिस परकार से हुआ इतना लोग के इसका जाच किया जाए किस कारण से हो रहा है मुन्ना कुमारियादा मैं अंतरगत पर अंतरगत बगार पंचाइट में मेरे भाई का भी अभी कैंसर हुआ है मुझ में जिनका इलाई जम अभी टाटा मिमोरियल से भी हो था वहां से रिटर्न आ गिया तो पटना में करवा रहा है प्राइबेट से लेकिन हमारे पंचाइट में लगबग एक साल के दर्वियान लगबग साथ से आठ केस अभी ततकाल होते जा रहा है अब कीन कीन को है अब यह बिना जांच का पता चलेगा नहीं जब भयवार रूप ले लेता है तो लोगों को पता चलता है कि मने कुम से बिमारी हो गया है और होने के बाद अभी लगबग अभी बरतमान मेरे घर से 200 मीटर की दूरी में पांच केस है ऐसा जो कि अभी मने ततकाल टीटमेंट जिनका कहीं न कहीं से चल रहा है और इस इस्तिति में लोग को अब यह सब सून के अब डर्नल लगने लगा पंचाइद को लोगों को कि क्या होगा हमारी का इस्तिति रूप तो नहीं ले लेगा पंचाइद का है कि दाइरे में यह बहुत सोचनी यह बात है और इस पर हमानी जिला प्रदादिकारी और जो भी परखंड के प्रदादिकारी हैं उनसे अगरा करेंगे कि हमारे पंचाइद का यह पानी आर्शाइनी का दोस्ट है या और किसी कारण से रूप से हो रहा है इसका जांच किया जा पिताजी का नाम उमा संकर या दव है जी अभी मुँमें कैंसर हुआ है अभी फूंसी टाइप का हुआ था जो मुह में और वह विक्राल रूप ले लिया है अभी जिसमें एक महिना से तो उसका खाना पीना सारा बंद है जूस्पी के काम चल रहा है उसका प्रस्तिती ज्य यादव ने इसे समस्या को लेकर अस्थानिय प्रात्मिक स्वास्त केंद प्रभारी को एक आवेदन देते हुए इस मामले को लेकर त्वरित जाच की मांगी है को देखो आवेदन कल ही मैं प्रेशित किया उनके इमेल को भेजा है कि इसकी तत्काल जो है कमीटी बनाकर इसकी जाच कि जाए उचस्तरिय जाच कि जाए ताकि लोगों का जान का रच्छा हो सके मैं सरकार से पुना मांग करता हूं कि इसकी समुचित इलाइज कराया जाए और जो है कि जो कैंसर प्लित है उनके बाल बच्चे के परिवरिश के लिए सरकार उसको मुहाईया राशी कराए और उसको मुहावजा दे और उनका समुचित इलाइज करवाए इदर स्वास्त केंडर के प्रभारी डॉक्टर ने दी केवी सी समवदाता इसके साजन को बताये कि आवेदन को सिविल सर्जन के पास भेज दिया गया है जल्दी इस मामले में जाच की जाएगी मत करेला परवाही नहीं तो हो सकती है बड़ी तबाही सुरक्षा के मानकों से मत कीजिये समझोता अन्यथा हो सकता है बड़ा खत्रा हर स्कूल, हर कोचिंग, हर कम्प्योटर सेंटर और हर रेस्टोरेंट के साथ अपने सभी वेबसाइक प्रतिष्ठानों में लगाए फायर एक्स्टिंग योशर यानी अगनी शामक यंत्र और चस्तर ये प्रीमियम क्वालिटी की फायर एक्स्टिंग्योशर के लिए संपर्क करें सती सिक्योरिटी नियर रिशी भवन पाउडर, गैस और कैमिकल हर फॉर्म में उपलब्द स्टैंडर्ड क्वालिटी भी और प्रीमियम क्वालिटी भी सदी सिक्योरिटी नियर रिशी भवन बड़ा बाजार कटिहाद फोन नमबर 064-5425-73 मोबाइल नमबर 9297-979709